नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर इलेक्शन Pulse Mizoram आइजोल से। और यहाँ पर Mizoram यानी मिजो की धरती, उसका चुनाव होना है, वहाँ विधानसभा चुनाव होने हैं। 40 विधानसभा सीटों के लिए 7 नवंबर को पड़ना है वोट। और इसके लिए जो घमासान है उस पर जाने से पहले बहुत जरूरी है Mizoram को समझना, यहाँ की धरती को समझना, यहाँ की राजनीति को समझना। यहाँ की राजनीति पिछले तीन चार दशकों से दो राजनीतिक दलों के बीच घूमती रही है, Mizoram नेशनल फ्रंट और दूसरा है Congress. लेकिन इस बार इस बार बहुत खास है क्योंकि एक और पार्टी, उसका उदय हुआ है, जोराम पीपल्स मूवमेंट। पाँच साल पुरानी पार्टी है और बहुत बड़ी दावेदार बनाई जा रही है। इसे पॉपुलर भाषा में यहाँ ZPM के रूप में जाना जाता है। और देखिए, यह ईसाई बहुल राज्य है। यहाँ करीब 82 से लेकर 83 फीसदी ईसाई जनजातियां रहती हैं। मिजो सबसे प्रमुख जनजाति है, सबसे प्रमुख ट्राइब है यहाँ पर। लेकिन यहाँ की जो अभी की सरकार है वह सरकार एनडीए यानी भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व का जो गठबंधन है उसका हिस्सा रही है। लेकिन उसमें दिलचस्प बात यह है कि इन चुनाव में BJP is not a good name. दोनों जो क्षेत्रीय दल हैं वह लगातार दावा कर रहे हैं कि वह भारतीय जनता पार्टी के साथ किसी भी तरह का चुनाव से पहले और चुनाव के बाद गठबंधन करने के लिए तैयार नहीं है। आइए जानते हैं Mizoram के बारे में थोड़ा और ज्यादा। Mizoram की आबादी कितनी है? अगर आप सोचेंगे तो आपको हैरानी होगी कि Mizoram में सिर्फ और सिर्फ तेरह से चौदह लाख लोग हैं। 2023 का अनुमान बनाया जाए तो जनगणना जो हुई थी उसके हिसाब से यहाँ सिर्फ 11 लाख लोग बसते हैं। ईसाई आबादी है 87.16 फीसदी, हिंदू आबादी 2.75, मुस्लिम 1.35। यहाँ पर बौद्ध आबादी भी रहती है और आठ जिले हैं और आठों ही ईसाई बहुल इलाके हैं। Mizoram में सबसे बड़ी संख्या है मिजो ट्राइब की। पाई है, लाखेर है, चकमा, ब्रू, गोरखा, इस तरह की अनेक जनजातियां, ट्राइब्स यहाँ बसती हैं, जिनमें से चकमा, ब्रू और गोरखा माइनॉरिटी में आते हैं। और देखिए, यह इलाका अपने आप में जितना खूबसूरत, जितना डाइवर्स है, उतना ही ज्यादा राजनीतिक संभावनाओं से भरा हुआ है। यहाँ इन चुनाव में सबसे बड़ी संख्या में नौजवान उम्मीदवार उतरे हैं। और एक बहुत बड़ी हैरानी की बात है कि बड़ी संख्या में यहाँ महिलाएं हर क्षेत्र में एक्टिव दिखाई देती हैं। बहुत सक्रिय हैं महिलाएं, श्रमजीवी हैं महिलाएं, लेकिन राजनीति में उनका दखल इस समय जीरो है, शून्य। 40 विधानसभा में जो अभी विधानसभा खत्म हुई है उसमें एक भी महिला विधायक नहीं। और यह एक बड़ा सवाल होना चाहिए, पूछा जाना चाहिए। और उससे भी बड़ा सवाल जो लोग पूछ रहे हैं कि जिस तरह से जो मौजूदा सरकार है, जो यहाँ के मंत्री हैं, जो यहाँ के सीएम हैं Zoramthanga, जो NEDA North East Develop Democratic Alliance, जो एनडीए का अलायंस है उसका हिस्सा है, वह किस तरह से अपने को भारतीय जनता पार्टी से अलग करेंगे? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से Mizoram के पड़ोसी राज्य मणिपुर में जिस तरह से एक हिंसा का माहौल पैदा किया है, उसने एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह भाजपा के भविष्य पर लगा दिया है। और दूसरी पार्टी जिसका जिक्र हम लगातार कर रहे हैं और Mizoram में तकरीबन जितने नौजवान हैं और ख़ास तौर से जो शहरी क्षेत्र है वहां इसका चर्चा बहुत है, वह है जोराम पीपल्स मूवमेंट। उसके प्रमुख हैं लाल दुओमा। जी हाँ, लाल दुओमा बहुत पके हुए मजे हुए राजनीतिक खिलाड़ी हैं। उम्र 73 साल है। इंदिरा गांधी से लेकर अब तक अनगिनत राजनीतिक दौर देख चुके हैं वे। आईपीएस ऑफिसर, ऑफिसर रहे हैं और उनकी यह पार्टी जो 5 साल पुरानी है, इसने बड़े पैमाने पर यहाँ की जो मिडिल क्लास है, यहाँ का जो यूथ है, उसे आकर्षित करने का काम किया है। और खास बात एक और, इसने सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज को स्थापित करने की कोशिश की है अभी तक के चुनाव प्रचार में कि यह डिफरेंट है। यह यहाँ की जो लो अभी तक की जो politics रही है Mizoram की, दो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच फंसी हुई, उसे बाहर निकालना चाहती है एक नए झोंके के तौर पर। राजनीतिक विशेषज्ञ इसे Mizoram का आम आदमी पार्टी भी कह रहे हैं। हालांकि आम आदमी पार्टी भी यहां से चुनावी मैदान में है। कांग्रेस ने इस बार यहां से मुख्यमंत्री का उम्मीदवार बनाया है लाल सौता को, और इस तरह से एक नया चेहरा, और कांग्रेस का भी दावा है कि बड़े पैमाने पर उसने नए चेहरों पर भरोसा किया है और उसे इस बात की उम्मीद है कि जिस तरह से rahul gandhi ने यहां पर चुनाव प्रचार किया उससे उसे फायदा मिलेगा। इससे पहले वाली विधानसभा में कांग्रेस के पास 5 विधायक थे, 5 में से रह गए 4, एक जनाब टूट के चले गए। और इस समय अगर rahul gandhi की यात्रा से पहले की आप जिक्र करें तो Mizoram में कांग्रेस का बुरा हाल था, लेकिन फिलहाल कांग्रेस रेस में दिखाई दे रही है और कांग्रेस ने 40 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने वहीं, भारतीय जनता पार्टी के पास पिछली विधानसभा में एक विधायक थे और इस बार पूरी की पूरी कोशिश उन्होंने की है कि जो माइनॉरिटी इलाका है वहां पर जोर आजमाइश की है और बड़े पैमाने पर गुरु, ब्रू चुक, चकमा और गोरखा के बीच केंद्रीकरण करने की कोशिश की है। लेकिन इस बार सिर्फ और सिर्फ 23 विधायकों पर वो दांव लगा रहे हैं, जबकि पिछली बार उन्होंने 30 सीटों पर चुनाव लड़ा था। इससे ऐसा तो दिखाई दे रहा है कि मणिपुर में जिस तरह से हिंसा हुई, जिस तरह से हिंसा चल रही है, उसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को मिजोरम चुनाव में उठाना पड़ रहा है। और तकरीबन हर जगह चर्चा इस बात पर है कि भारतीय जनता पार्टी बैकडोर से एंट्री करेगी और खास तौर से उत्तर पूर्व की अगर राजनीति को आप उठा के देखें, चाहे मिजोरम हो, नागालैंड हो, असम हो या तमाम जगह, हर जगह उसने यह बैकडोर एंट्री या जो क्षेत्रीय दल है उनको अपने साथ मिलाकर चुनाव के बाद सरकार पर काबिज होने की रणनीति अख्तियार कर रखी है। आइए अब जरा टटोलते हैं एमएनएफ को, यानी मिजो नेशनल फ्रंट को। उसकी सरकार है यहाँ, उसके मुख्यमंत्री ने जिस तरह से घोषणा की कि वह प्रधानमंत्री narendra modi के साथ स्टेज शेयर नहीं करेंगे, और अंततः प्रधानमंत्री narendra modi जो यहाँ का सबसे बड़ा चेहरा बने हुए हैं, अगर आप यहाँ का चुनाव प्रचार उठा के देखिए तो M for Mizoram, M for Modi, हर जगह चुनाव प्रचार यही चल रहा है। लेकिन वही मोदी जी मिजोरम आने की हिम्मत नहीं जुटा पाए। इकलौता राज्य है, मेरे ख्याल से 2014 के बाद से यह पहला राज्य होगा जहां प्रधानमंत्री अपने चिर परिचित अंदाज में इलेक्शन कैंपेन करने नहीं पहुंचे। और इसकी बहुत बड़ी वजह है कि जो सरकार यहाँ चल रही है, जो एनडीए का हिस्सा रही है, वही तैयार नहीं है उनके साथ स्टेज शेयर करने के लिए। और इसके बाद उन्होंने उतारा राजनाथ सिंह को यहाँ पर, किरण रिजिजू यहाँ पर बड़े पैमाने पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं, सोनवाल जी लगातार बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ नहीं मिलाया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की राजनीति की बहुत बड़ी विडंबना है, बहुत बड़ी आयरनी कि यहाँ पर केंद्र में जिसकी भी सरकार होती है उसके साथ साझेदारी करके, उसके साथ गठबंधन करके ही यहाँ की सरकारें चल पाती हैं। और यह चुनाव इस मामले में एक और बड़ा सवाल पेश करता है। जी हाँ, तो हम बात कर रहे थे एमएनएफ यानी मिजो नेशनल फ्रंट के बारे में, जिनके मुख्यमंत्री Zoramthanga हैं। उन्होंने क्या दांव चला? उन्होंने बहुत अहम दांव चला, क्योंकि उनकी सरकार बहुत बड़े पैमाने पे संकट में घिरी हुई थी, बड़ा नेगेटिव प्रचार था उनके खिलाफ। उन्होंने इस बार जो चुनाव लड़ रहे हैं वो जो एथनिसिटी के इर्द गिर्द लड़ रहे हैं। उनका कहना है कि वह जो एथनिसिटी को चारों तरफ, ये जो पूरा का पूरा उत्तर भारत है, उत्तर पूर्व भारत है, वहां पर तमाम तरह की जो ट्राइब्स हैं इनका एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनाएंगे और यह दांव तमाम आदिवासी समाज के भीतर दूसरे ढंग के एक विकास और नए कंसोलिडेशन, नए पोलराइजेशन की तरफ ले जाने वाला कदम है। यहां तक कि उन्होंने कहा कि यह एक नया जेरूसलम बन सकता है जो समाज के लिए। यह दाव कुछ हद तक एमएनएफ को वापस लड़ाई में ले आया है। हालांकि चुनाव किस दिशा में जाएंगे यह तो आने वाला समय ही बताएगा। ये मेरे सामने है पूरा का पूरा आइजवाल शहर, जो अपनी खूबसूरती के लिए बिल्कुल अलग ढंग की शांति, खूबसूरती, हरियाली के लिए जाना जाता है। आज शनिवार है और शनिवार के दिन यहाँ पर अलग ढंग का खूबसूरत बाजार लगता है। ये शहर, ये राज्य बहुत कुछ चाहता है, मांगता है राष्ट्रीय राजनीति से, और कम से कम यहाँ के लोग यह तो चाहते ही हैं कि अगर यहाँ विधानसभा चुनाव हो रहे हैं तो मीडिया पहुँचे, लोग पहुँचे और यह यहाँ का सवाल, यहाँ के विकास का सवाल, यहाँ की बेरोजगारी का सवाल, यहाँ पर जिस तरह से नशा और नशे का पूरा कारोबार है जिससे नौजवानों की जिंदगी तबाह है, वह एक राजनीतिक मुद्दा बने। महिला, महिला की हिस्सेदारी एक राजनीतिक मुद्दा बने। आइए आपके संग आने वाले समय में हम टटोलेंगे कि आइजवाल के क्या हैं सुलगते हुए सवाल, किस तरह से आइजवाल की मेहनत कश जनता देख रही है इन चुनावों से, और किस तरह से यह शहर, यह राज्य जो एक ईसाई बहुल राज्य है, क्या इसे ऐसी मजबूरी होती है कि इसे केंद्र में जिस भी सरकार की सत्ता होती है उसके साथ हाथ मिलाना होता है? क्या भारतीय संघीय ढांचा एक बड़े पैमाने पर संकटग्रस्त है? और अगर संकटग्रस्त है तो क्या Mizoram की politics कोई हल दिखाती है, कोई राह सुझाती है? शुक्रिया।